कि अज़िए नेटवर्ट टूटे मैं जावेद अंसारी समीम सौधागर के साथ सौनू सूथ रीवा को लेकर एक बाद फिर सुठियों में वजा सीधी और साथ रीवा सहर से लगा हुआ एक गाउं है बहला है वहां पर साथ मिक पाड़ साला है वहां के बच्चों ने एक ट्विट किया है जिसको सौनू सूथ को ट्विट किया तक वह चाहते थे बच्चे वहां की सड़क पर रहते हैं मेरा गांग पांच भी तक स्कूल है आगे की पढ़ाई के लिए दस सो से अधिक बच्चे को पास के गाउं खेरा जाना पड़ता है पर मेरे गाउं में उसे खेरा स्कूल जाने के लिए जो सड़क है वा मिट्टी की बनी है उसमें घुटनों तक दल दल है और एक नदी भी है हम है हम लोग रोज दल दल में गिर जाते हैं कप्डे किताबे सब खराप हो जाती है और नदी में में बेहने का डर भी रहता है प्रदाद मंत्री जी को उसके उफिस में लिखा गया है स्री विराज मामा जी को भी लेकिन रोड नहीं बनाई जा रही है टरफा सानु लूसूद मामा जी आप बोल ठाके हम बच्छे स्कूल तक ठीक पर जा सकते के मेरे प्यारे सानु नो मेरे मेरे सानु सुद मामा जी को हमारे साथ कि कि चारह वहाएं पर इस पूल उनके अंदर में हाँ हम सीधे उनीदे बात करते हैं सुधीर बाणड़ा जी है हम जानते हैं पूरा मामला क्या है मैं सुधीर बान्ड संकुल प्राचार निपनिया पूर्ध मे पुर्माद्मीक अब दिया विद्यार को एजुकेशन है बच्चियां और बच्चे दोनों पड़ते हैं दिया विध्याया ये शीप पड़िया पंचायत में आता है तो चुकि मैं अभी पिछले महीने दिपीसी के हसियत से वहां गया था दिश्टीप प्रोजेट कौाडिनेटर भी हुमें वहां गया था तो वहां जाकर मैंने देखा कि जो नहर है नहर के बगल से बच्चों के लिए रास्ता है और रास्ते को चुकि वह भुस्वामी है उनक तो वहां के जो हमारे सरपंज महोदें हैं, उनसे हमारी बारता लाब भी हुद, उन्होंने का कि चुकि यहां सास्की जमीन नहीं है, प्राइविट जमीन है, तो अपन पंदरा फुट जमीन पट्टेधारियों से बात करके, बार साथ के बाद जमीन दिलबाद में की कोसिस कर आएंगे, तो अभी बच्चे आज आ रहे हैं, लेकिन उनके गार्जियन पकडंडी से उनको बच्चों को ले जा रहे हैं, वो इस्कूल का काम और बच्चों का पथन पाथन प्रभाविद नहीं हो रहा है, तो उस इस्कूल में बच्चे कैसे पढ़ेंगे, इस्कूल बना आने वालों ने उस समय ये नहीं सोचा विल्डिंग को हमने बना दी, लेकिन इस इस्कूल के अंदर लोग आएंगे, जाएंगे, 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 हम बात करेंगे निश्चित रूप से वहाँ पर जो भी सरपंच है, हमारे साथ पिंटु जी मौजूद है, सरपंच सुअ में आने जाने के लिए राश्ते के लिए आप क्या कुँछ करने जा रहरे हैं सो उनुसूत पर निर्भर रहेंगे या आप उपने स्वह्म के स्वहाइम की विवास्ताते मत्वदेश शासन से उस स्कूल में आने जाने व क्षरश्त है की उपलाप्दता पते कर और वो प्रधान मंत्री सवक में भी जोड़वाने के लिए मैं पूर्वे सरकार जो थी उनमें कमलेसर पटेल जी मंत्री थे उनको अबेदन दिया तो रोड चुड भी गई थी जैसे सरकार गिरी उस रोड को हटा दिया गया मेरे पास पूरे पत्र है कहिए तुम्हें पत्र उड़े दिखा दूँगा जिस तरह से उसमें अनमोदन हुआ अफिर अनमोदन से हटा दिया गया ग्राम बिलाहा के बच्चे हमारे हां लगबग तीन से तीन सो बच्चे हमारे ग्राम पंचायद खैरा में पढ़ने आते हैं और हैंडे टोन परसेंट रोड बहुत ही बतता रास्ता पूरी उपलब्ध है यह कि रोड बनना चलू हो जाए का कि ग्राम पंचायद इस तरह से नहीं बनाई जा सकती है वो जब तक उसमें बड़ा लागत मूल है इसलिए जिलब योजना समीत दोवारा यह बिधाय यह सांसद मद से ही बना जा सकता ग्राम पंचायद प इतनी गंभीर बात इस्कूल बनाने वालों ने कभी नहीं सोचा इस्कूल को बना दी अब यहां पर बच्चे इस्कूल में जाएंगे कैसे 300 से जादा बच्चे हैं वहीं अनिल सिंग जी उस इलाके के सरपंच है उनका साथ तोरते कहना था कांग्रेस के कारिकाल में सड़क अने जाने खास थारत बच्चों को आने जाने में जिस तरीके से तकलिपों का सामना करना पड़ा वह अपने आप में देख करी काफी कि में Plus का रही है मैं झावेद हनसारी समीन के साव कर साहें मामा जी प्रणाम हम से चोटे चोटे बच्चे मतपदेश के रीबा जिलेग के ब्लोक पढ़ियां अंचायत के बिला गाउं में रहते हैं मेरा गाउं पांच भी तक स्कूल है आगे की पढ़ाई के लिए दस सो से अधिक बच्चे को पास के गाउं में खेरा जाना पड़ता है पर मेरे गाउं में उसे खेरा स्कूल जाने के लिए जो सड़क है वा मिट्टी की बनी है उसमें घुटनों तक दल दल है और एक नदी भी है हम है हम लोग रोज दल दल में गिर जाते हैं कपड़े किताबे सब खराप हो जाती हैं और नदी में में बेहने का डर भी रहता है प्रदान मंत्री जी को उसके उसके उफिस के में लिखा गया है स्रिवराज मामा जी को को भी लेकिन रोड नहीं बनाई जा रही है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकन दबाएं और देखते रहिए न्यूज नेटवर्क टुड़े लाण